पार्टी के अंदर क्या है, क्या मुसीबतें हैं, इससे तो खैर उन्हें जूझना ही पड़ेगा, लेकिन उन्हें विरोध का सामना करना पड़ रहा है बतौर मुख्यमंत्री। और जब ऐसा सामना वो विरोध का करते हैं तब उनका व्यक्तित्व या व्यवहार कैसा होता है, ये महत्वपूर्ण है। आइए आपको सीधे दिखाते हैं सचिवालय की तस्वीरें, जहां पर अस्थायी टीचरों का विरोध प्रदर्शन चल रहा था। वहां पर arvind kejriwal ने यह कहा कि समस्याएं सड़क पर हल नहीं हो सकती हैं। सुनिए,
अब आपके 5-6 लोगों के साथ बैठ के कल सवेरे आ जाओ, कल सवेरे बैठ के आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। अभी ऐसे कैसे हो सकता है? मेरी बहुत सारी मीटिंग लगी हुई है।
लेकिन हमारी सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है, हम सर हम यहाँ बैठे हुए।
सर, हमें यहाँ से नहीं जाना है, जब तक हम नहीं मिलेंगे सब भाइयों को यहीं पे रहना है। जो निटिग्रिटीज हैं एक बार आपके साथ बैठ के डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अब ये सड़क पे बैठ के तो नहीं होगी। दो चीजें होती है जी, एक होती है मंशा, आप ये मानो कि हमारी नीयत साफ है। अब आपके 5-6 लोगों के साथ बैठ के कल सवेरे आ जाओ, कल सवेरे बैठ के आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। अभी ऐसे कैसे हो सकता है? मेरी बहुत सारी मीटिंग लगी हुई है।
सड़क पर घिर गए सरकार और फिर सरकार ने यह कह दिया कि सड़क पर समस्याओं का हल नहीं निकल सकता है। कई खास मेहमान हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं और हमारे सहयोगी विवेक शुक्ला हमारे साथ सीधे सचिवालय के बाहर से जुड़ेंगे, जहां अभी भी लोग वहां विरोध के लिए जुड़े हुए हैं और वहां पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके आगे शाजिया इल्मी अगर हमारे साथ जुड़ गई हैं। शाजिया जी, इसके आगे उन्होंने वंदे मातरम के नारे भी लगाए। शाजिया अभी हमारे साथ जुड़ी नहीं है, उनका रुख जरूर करेंगे, लेकिन उससे पहले सीधे विवेक शुक्ला का एक बार रुख करते हैं, फिर आप दोनों के पास में आऊंगी। विवेक, अभी भी उतनी ही नाराजगी दिख रही है लोगों में, क्या कह रहे हैं?
अरविंद को लेकर के हमने पूरा आंदोलन कवर किया है और जो नारे arvind kejriwal ने लगाए हैं रामलीला मैदान से कि देश की जनता यहाँ है, राहुल गांधी कहाँ है, देश की जनता यहाँ है, शीला दीक्षित कहाँ है, बिल्कुल वही नारे आज लगाए जा रहे हैं। यहाँ पर सचिवालय के बाहर लोग नारे लगा रहे हैं कि देश की जनता यहाँ है, Kejriwal कहाँ है। लोग हैं, सीधे उनका रुख करते हैं और बात करते हैं, जानते हैं। आप लोग सवेरे से यहाँ पर डटे हुए हैं कि कब तक यहाँ पर रुके रहेंगे आप लोग, क्या प्लान है आप लोगों का?
जब तक सर हमें कोई रिटर्न में नहीं देते तब तक हम आज यहीं पे बैठे हुए हैं। हमें यहाँ पे मीडिया, यहाँ बीच में आके मीडिया के सामने सर बोलते हैं कि आप लोग ऊपर आए, हम आपसे बैठ के बातें करते हैं। हमें ऊपर बुला लिया जाता है, उसके बाद हमें इधर से उधर, उधर से इधर चक्कर लगवाए जा रहे हैं कि आपसे अभी सेक्रेटरी मिलेंगे, एजुकेशन मिनिस्टर मिलेंगे। वो सिर्फ हमारा टाइम वेस्ट करें कि हमारे साथी यहाँ से निकलते रहे, पर हमारे साथी और आ रहे हैं, जाने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। और हमारे पेट पे और लात मार दी गई है कि 3 दिन की छुट्टी और दे दी गई है हमें कि 3 दिन आप और रेस्ट करो घर पे। तो हम इस चीज
डटे रहेंगे आप लोग यहाँ पे?
बिल्कुल डटे रहेंगे, हम तो पूरी रात डटे रहेंगे। इन्होंने जो उल्टे सीधे वादे जो कर दिए हैं वोट बैंक की राजनीति के चक्कर में, उनका हिसाब तो लेंगे।
नहीं विवेक जरा इनसे ये भी पूछिए कि अगर मुख्यमंत्री बातचीत के लिए बुला रहे हैं तो ये लोग बातचीत के लिए क्यों नहीं जा रहे?
जी जी
नंबर एक, कितने दिनों से यहाँ पर ये लोग पहुंचे हैं या विरोध कर रहे हैं जिसकी वजह से आज इस तरह से आपा खो रहे हैं? नंबर तीन, अपनी जो इनकी समस्या है उसको लेकर अगर मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि आपको कुछ दिन इंतजार करना होगा, क्या कोई टाइमलाइन उन्हें दिया जा रहा है? तीनों सवाल।
बिल्कुल, टाइम के विषय में मेरी बात हुई थी थोड़ी देर पहले, 2-2.5 साल से कर रहे हैं, बाकी बातों के लिए सीधे इनका ही रुख करते हैं। देखिए, सरकार बने 15 दिन का ही समय हुआ है और आश्वासन निश्चित तौर पर आप लोगों को ये दिया गया था कि रेगुलर कर दिया जाएगा जितने भी कॉन्ट्रैक्ट वाले कर्मचारी हैं, तो ऐसे में बहुत कम समय दे रहे हैं आप लोग, सरकार को नहीं लगता आप लोग थोड़ा सब्र रखना चाहिए आप लोग को? और दूसरी बात, जब मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि आकर के मिलिए तो फिर क्या दिक्कत है?
सर हमें आकर के मिलने के लिए तो बोल दिया, पर मिलने के लिए तो तैयार हो, हमें ऊपर बुला के चक्कर लगवाए जा रहे हैं। 3 घंटे बाद हमें बोला जाता है आपसे वो मनीष सिसोदिया जी मिलेंगे, चीफ सेक्रेटरी मिलेंगे, कोई मिलने के लिए तो तैयार हो। हम 5 तारीख को मिले थे मनीष सिसोदिया जी से, उन्होंने हमें 2 दिन का टाइम बोला था, आज हम 10 दिन वेट करके तब आए हैं।
जी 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 बिल्कुल
अंजना, ये अहम बात है, इंपॉर्टेंट बात है, और इंपॉर्टेंट बात इसलिए है क्योंकि इससे पहले भी arvind kejriwal की सरकार से पहले की अगर आप बात सोचें तो शीला दीक्षित की सरकार रही हो चाहे कोई और सरकार, सरकारों से हमेशा यही आश्वासन मिलते हैं कि मिलेंगे मिलेंगे, लेकिन वो प्रक्रिया इतनी लंबी हो जाती है, ब्यूरोक्रेसी, रेड टेपिज्म इतना लंबा हो जाता है कि जनता और सरकार के बीच की दूरी बढ़ जाती है और शायद इस दूरी की वजह से ही arvind kejriwal को वोट दिए गए हैं।
जी बिल्कुल
ये बात नहीं भूलनी चाहिए आम आदमी पार्टी सरकार को।
बिल्कुल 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 विवेक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी।
विवेक शुक्ला हमारे सहयोगी सचिवालय के बाहर से सीधे बातचीत हमारी सुना रहे थे उन अस्थायी टीचर्स की जो आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं वहां पर। सीधे शाज़िया इल्मी जी आपका रुख करना चाहूंगी। ऐसा नहीं है कि वक्त, और इसीलिए हमने सीधे जाकर वहां पर यह सवाल पूछा। 10 दिन पहले उन्हें टाइम दिया गया था, जब वो बात नहीं हुई है 10 दिन के बाद वो लगातार विरोध करते हुए आज वहां पर खड़े थे। और arvind kejriwal ये कहें शाजिया जी कि बातें सड़क पर नहीं हो सकती, हल सड़क पर नहीं निकाले जा सकते, इसको कैसे हजम करेगी जनता? आप ही ने तो सिखाया था कि सड़क पे आम आदमी के बीच उसकी समस्याओं का हल करेंगे हम, 4 दिन में समस्याओं का हल करके निकालेंगे, बातचीत के जरिए हल निकलेगा। आज जब अरविंद ये बोलेंगे लोग कैसे उसे माने?
अगर उन्हें बातचीत करनी है अंजना जी तो उन्हें बात करनी पड़ेगी। और हमें लगता है अगर कुछ जो वक्त दिया गया था और वो वक्त उनके हिसाब से जो है ज्यादा हो गया तो ये अपने आप में गलत है, लेकिन उनकी नीयत तो साफ थी, जैसे कि अरविंद भाई बार बार कह रहे हैं, और वो काम होगा। तो मुझे लगता है कि अगर एक मौका दिया जा रहा है बात करने का तो मौका होना चाहिए, और इस बात को तो हम इनकरेज करेंगे। अगर हमसे भी कोई गलतियां हो तो प्लीज विरोध प्रदर्शन कीजिए। विरोध प्रदर्शन करना तो बुनियादी एक अधिकार है हर एक भारतीय का, और arvind kejriwal का भी पूरा ये अधिकार है बात करने का और कहने का कि देखिए हम आप बैठकर हम बात करते हैं, आप वक्त लिया जाए और डायलॉग हो और उनकी बात सुनी जाए।
हाँ,
हमें इससे कोई आपत्ति नहीं है। और हम उन बच्चों से भी कहेंगे कि अगर आप विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं कोई जरूरी चीजों को लेकर तो ये अच्छी बात है, आप कीजिए।
क्योंकि
और अगर आप और कभी कभी जरूरी हो जाता है अगर आपकी बात नहीं सुनी जा रही हो, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि आपकी बात इसलिए नहीं सुनी जा रही है क्योंकि आपकी बात कोई सुनना नहीं चाहता, या प्रोसेसेस को लेकर, वक्त को लेकर, या इतनी ज्यादा इस वक्त तकलीफ प्रॉब्लम्स हैं, इतना एक समझिए पुरानी सरकारों ने ये इतना ज्यादा थोड़ा है, क्या कहना चाहिए, लोड बैगेज कि भार इतना ज्यादा है कि हर एक चीज को उसमें थोड़ा वक्त ज्यादा लग रहा है।
जी यहीं से, ठीक है, यहीं से इस पूरी बातचीत को आगे लिए चलेंगे, यहीं से इस पूरी बातचीत को आगे लिए चलेंगे। ठीक है शाजिया जी। हाँ, एक ब्रेक के लिए मुझे रुकना पड़ रहा है, यहीं से इस पूरी बातचीत को आगे लिए चलेंगे, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि अब आप लोग 2014 पर, और ये आप ही के सदस्य बनी टीना शर्मा ने कहा है और भी कुछ नेता कह रहे हैं कि अब 2014 पर इतना फोकस है कि दिल्ली को लेकर शायद जितना काम करने की जरूरत थी वहां से नजर आप लोगों की भटक रही है। इसी पर बातचीत करेंगे। मीम अफजल साहब, भूपेंद्र जी आपके पास भी मैं आऊंगी, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, फौरन लौटते हैं। सत्ता ने बदला आपको, सवालिया निशान है। आप वक्त जाया किए बिना सीधे दोनों मेहमानों का रुख करते हैं। कांग्रेस और बीजेपी की तरफ से भूपेंद्र यादव जी और मीम अफजल जी हमारे साथ हैं। आप दोनों से मैं एक ही सवाल पूछना चाहती हूँ, और वो सवाल ये कि aam aadmi party की विफलता आपकी सफलता का सबब बन सकती है। आरोप यह है कि आप लोग जानबूझकर हवा दे रहे हैं ऐसे विरोध को, कितनी सच्चाई है इसमें मीम अफजल साहब?
देखिए, हमारे विरुद्ध देने का तो कोई सवाल ही नहीं है। हम लोग तो आप जानती हैं कि इनको सपोर्ट दिया है और हम ये भी चाहते हैं कि सरकार चले और दिल्ली के आवाम से जो उन्होंने वादे किए हैं, 18 ख़ास तौर पर जो इश्यूज़ थे जिस पर हमने इनको सपोर्ट दिया है, वो इसको पूरा करें।
हम्म
लेकिन जो आपने आज दिखाया उससे एक बात सिद्ध होती है कि आंदोलन के ज़रिए निकली हुई एक पार्टी आज खुद आंदोलनवादियों के सामने खड़ी है <clears throat> तो उसको अपने तरीक़ाकार में तब्दीली करनी पड़ रही है।
हम्म हम्म
आपको याद होगा कि जब ये आंदोलन शुरू हुआ था तो लोकपाल बिल को लेकर के भी यही सब बातें हो रही थी और इनके जहन में था कि शायद ये सब रामलीला ग्राउंड में ही हो जाना चाहिए।
हम्म जी। हम्म हम्म
उस वक्त भी प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज़ को महसूस करने की कोशिश नहीं की गई थी।
हम्म
मैं समझता हूँ आज इसका खुद सामना है और इनके लिए बहुत अच्छा मौका है सीखने का।
हाँ,
मैं इसको बहुत कोई बुरी बात नहीं समझता हूँ और मैं ये समझता हूँ ये एक तरह से इसकी दो डायरेक्शंस हो सकती हैं, एक नेगेटिव डायरेक्शन हो सकती है, एक पॉजिटिव डायरेक्शन हो सकती है।
चलिए ठीक है। हाँ हाँ हाँ
अगर पॉजिटिव डायरेक्शन पर जाएंगे तो इनको फ़ायदा होगा।
हाँ,
इस वक्त हम ये बिल्कुल नहीं कहेंगे कि ये सरकार फेल हो गई है या ये बिल्कुल फेल हो गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल इंतजार करना चाहिए।
इस तरह की कोई बात मैं समझता हूं कि क़ब्ल अज़ वक्त होगा।
हालांकि दिग्विजय, बिल्कुल इंतजार करना चाहिए, इंतजार करना चाहिए मीम अफजल साहब। और दिग्विजय सिंह साहब ने आज फिर एक बयान दिया जिसमें उन्होंने बिन्नी के मामले पे कह दिया कि डिक्टेटर है arvind kejriwal, वो तो डिक्टेटर है, संभाल ही लेंगे। इस तरह के बयानों से बचना चाहिए परिपक्व नेताओं को। सीधे रुख करते हैं एक बार भूपेंद्र यादव जी का, जो हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जुड़े हुए हैं। हवा इनके खिलाफ विरोध को, कितनी सच्चाई इसमें?
नहीं, सच्चाई क्या है, देखिए, आप जनाकांक्षाओं को जगाकर अगर आप शासन लेते हैं तो जन सहभागिता के माध्यम से जन कल्याण के कार्य करने चाहिए और कम से कम जन कल्याण के कार्य करने के लिए जो भी आपके पास आता है, किसी भी संवेदनशील सरकार का ये दायित्व होता है कि उसकी बातों को तो सुने, उसके दर्द को तो समझे।
हम्म हम्म हाँ,
और दूसरी बात जो अभी शाजिया इल्मी कह रही थी,
मुझे आपको रोकना पड़ रहा है भूपेंद्र जी। जी जी भूपेंद्र जी, मुझे आपको रोकना पड़ रहा है क्योंकि इस वक्त
आप मुझे रोकेंगे, मुझे पूरा विश्वास था अंजना ओम जी।
नहीं नहीं, arvind kejriwal एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, मैं वापस सुनूंगी आपकी बात।
और उस एरिया को डेवलप करके लोगों के लिए तैयार किया जाएगा, जो वो अभी जहाँ पे मिलेनियम डिपो है, और मिलेनियम डिपो के लिए ऑल्टरनेट जगह ढूंढी जाएगी, जिसके लिए कल कोर्ट को बोला जाएगा कि हमें थोड़ा समय चाहिए उसको शिफ्ट करने के लिए, जगह ढूंढने के लिए। हाँ, तो एक तो ये, और उसी मीटिंग में ये भी डिस्कस हुआ कि दिल्ली की पानी की जो समस्याएं हैं, अगर हमें इसको सॉल्व करना है तो हालांकि हम लोग प्रेशर डालते रहते हैं, टिहरी से पानी आता है, उत्तर प्रदेश से पानी आता है, हरियाणा से पानी आता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर दिल्ली को अपनी पानी की समस्याओं को सॉल्व करना है तो दिल्ली को अपनी वाटर हार्वेस्टिंग एक ऐसी चीज़ है जो कि लॉन्ग टर्म सोल्यूशन दे सकती है। एक तरफ दिल्ली में हर साल ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है बरसात के दिनों में कि बाढ़ आने वाली है, बाढ़ आने वाली है यमुना में, और वो सारा पानी हम लोग बाहर फेंकने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ सारी दिल्ली के अंदर सड़कें भर जाती है पानी से। तो जल बोर्ड के सीईओ को भी ये कहा गया और कई सारी आज दूसरे एनजीओज और एक्सपर्ट्स भी आए हुए थे, जिनको ये कहा गया कि बैठ के अगर हम एक प्लान बना सकें कि दिल्ली में इस पानी को, जो इतना सारा पानी भगवान भेजता है जिसको हम वेस्ट कर देते हैं, उस पानी को हम कैसे ग्राउंड रिचार्ज कर सकते हैं या कहाँ स्टोर कर सकते हैं, ताकि इस पानी से दिल्ली की समस्याओं को सॉल्व किया जा सके। मोटे मोटे तौर पे जन लोकपाल बिल पे आप लोग जानना चाह रहे थे, वो वाला आ रहे हैं सर, आ रहे हैं, वो वाला एक दिन और लगेगा। मैंने अभी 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 चीफ सेक्रेटरी साहब से बात की, उन्होंने कहा कि कल या परसों तक ड्राफ्ट वो तैयार करके दे देंगे। और पानी के मीटर अभी कोई फोर्स नहीं किए जा रहे। एक ऑफिस ऑर्डर है जो कहता है कि लोग इन इन ब्रांड्स के मीटर ले सकते हैं, लोग वो ब्रांड के मीटर्स ले सकते हैं, उसमें अब किसी को भी फोर्स नहीं किया जा रहा।
सर, एक रेप वाला इशू हुआ है आज।
मैं आज उस पर गया था, एलजी साहब से मेरी मीटिंग हुई और उसमें हम दोनों को ये लगा सुबह कि एक बारी पुलिस कमिश्नर से मिलने की ज़रूरत है कि पोस्ट रेप एक है कि पोस्ट रेप जस्टिस मिलना चाहिए, बट वो तो छोटी चीज़ है, पोस्ट रेप जस्टिस तो मिलना ही चाहिए, पर रेप होने क्यों चाहिए? रेप होने ही नहीं चाहिए पहले नज़र में, और दिल्ली में इतने ज़्यादा रेप क्यों हो रहे हैं? तो <coughs> एलजी साहब हम दोनों ये डिस्कस किया कि पुलिस कमिश्नर जी के साथ एक अगले हफ्ते एक मीटिंग की जाए और उनको कहा जाए कि वो तैयार होके आएँ कि दिल्ली में इतने रेप क्यों हो रहे हैं, उसकी एक एनालिसिस करने की ज़रूरत है कि वो लोकेलिटी स्पेसिफिक हैं, वेन्यू स्पेसिफिक कि भाई अंधेरा जहाँ पे ज़्यादा है तो उसको लाइट करते हैं, या पर्सन स्पेसिफिक है कि इस किस्म के लोग ज़्यादा कर रहे हैं तो, या सिचुएशन स्पेसिफिक है कि इंसेस्ट ज़्यादा है, तो पता तो चले कि समस्या क्या है और उसके ऊपर फिर हम सब लोगों को मिलकर कार्रवाई करने की ज़रूरत है। और इसमें just one second, and secondly also We both decided then we will, myself, LG Saab and maybe police commissioner, we will meet the Chief Justice and try to ensure कि जब तक एक strong deterrence नहीं create होगा, जितने ये can we somehow quickly make more fast track courts कि जितने रेप के पेंडिंग मामले हैं उनमें जल्दी से जल्दी सख्त से सख्त सजा इन लोगों को दिलवाई जा सके। तो ये दो निर्णय आज एलजी साहब के साथ।
पानी के मीटर को लेकर अभी क्लियर नहीं हुआ है कि लोगों को किस मामले में फोर्स ना किया जाए, और
वो वाले मीटर जो आप कह रहे थे वो नहीं लगवाने के लिए फोर्स किया जाएगा, वो नहीं लगवाएंगे।
तो क्या उनके पास क्या ऑप्शन होगा?
वो ऑर्डर है ना, उसमें 6, 7, 10, 12 ब्रांड ऑफिशियली किए गए हैं, वो जनता खरीदे और
इस पर्टिकुलर केस में आपने रिपोर्ट कोई मांगा है या अभी तक इसमें?
नहीं, नहीं, आपके असेंबली में जो आज केस आया है
जो डेनिश महिला का है, तो उसमें पुलिस ने गिरफ्तार किए हैं कुछ लोगों को। और
Arvind, Sandeep Dikshit and Congress have said that Aam Aadmi Party and Arvind Kejriwal are not concerned about the safety of women. He has just told Times Now that Aam Aadmi Party is just not bothered due to this gang rape. How do you react to this?
What should I react to that? I mean, how can they say that?
Any more steps
That is exactly what I said कि एक दो चीज़ें आज एलजी साहब के साथ डिस्कस हुई। That one is we need to discuss with the police. Right now police is doing it. तो पुलिस के साथ डिस्कस करने की ज़रूरत है कि एक ऑनेस्ट एनालिसिस की जाए कि हम केवल ये नहीं कह सकते, बार बार हम कहते हैं कि morality of the society has gone down, but morality of the society has gone down in all the cities. Why is Delhi witnessing so many rape cases? Delhi में इतना, एक मिनट सर, मैं ऐसा नहीं कह सकता, मतलब मैं कहूँ कि हमारे आने के बाद कोई बहुत अच्छा हो, मैं ऐसा नहीं कह सकता, because
banana Republic बन गई है एक सिटी एंड
पर उन्होंने ही तो पार्लियामेंट में बोला था कॉमर्स मिनिस्टर साहब ने कि जो स्टेट जो डिसाइड करना चाहे करे, तो आप क्यों कह रहे हैं? उन्होंने तो कहा था,
बहुत इररिस्पांसिबल डिसीजन है गवर्नमेंट का टू टेक बैक।
तो उनको पार्लियामेंट में ये पावर नहीं देनी चाहिए थी स्टेट्स को? भाई पार्लियामेंट में बैठ के सरकार ने उस टाइम कहा था कि every state government is free to take decision, so we have taken a decision. अब ये कह रहे हैं कि हम इररिस्पांसिबल हो गए।
पत्रकार आशुतोष की पार्टी में जिस तरह से ज्वाइनिंग हुई उसको लेकर के कई लोग नाराज हैं। बिन्नी की नाराजगी के पीछे भी ये वजह बताई जा रही है कि उनको विशेष महत्व क्यों दिया जा रहा है, नए लोग हैं पार्टी में, इनको आप खुद ज्वाइन कराते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, पीएससी में
ऐसा बिन्नी ने आपको पर्सनली बोला यार? एक बार बिन्नी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ले, जो जो मुद्दे उठाएंगे मैं जवाब दूंगा।
अच्छा, एक और सवाल ये कि उन्होंने कहा कि आप झूठ बोल रहे हैं कि उन्होंने कभी लोकसभा टिकट आपसे मांगी, ये बिन्नी ने कहा।
वो कह रहे हैं कि फॉर्म भरे, वो आपके सलाह पे भर रहे हैं।
उनको कहने दीजिए सर,
अब जवाब
देखिए, मैं यहाँ पे मेरे और बिन्नी के बीच में बयानों और प्रति बयानों के लिए नहीं खड़ा। मेरे को जो कहना था मैंने कह दिया, अब जनता को जो मानना है जनता माने।
उनको सबको सो कहने दीजिए। देखो ये सब तो सब कहेंगे। इन लोगों का बीजेपी और कांग्रेस वालों की अच्छी खासी सांठगांठ चल रही थी, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, हमने आके रायता फैला दिया इनका, हमने आके इनका सारा गेम खत्म कर दिया। तो इन लोगों के लिए तो एनआरकी आ गई। अच्छा खासा स्विस बैंक में खाते थे, अच्छा खासा पैसा चला जाया करता था, हमने आके रायता फैला दिया इनका, तो इनके लिए तो एनआरकी है। जनता बड़ी खुश है।
Arvind, one question. Arvind.
Arvind Kejriwal तमाम सवालों के जवाब देते हुए लोकपाल बिल पर भी हालांकि उन्होंने कहा है कि हम एक जल्द से जल्द इस पर आपको क्लियर कर देंगे, कोई डेट कोई टाइमलाइन बताएंगे, लेकिन लोकपाल बिल हो या फिर उसके बाद पानी के मीटर हो, इन तमाम मुद्दों पर। और अगर आपको याद हो, कहा था शपथ लेने के दिन कि 2 दिन के अंदर हम भ्रष्टाचार के खिलाफ एक हेल्पलाइन आपको देंगे। अभी तक एक लाइन जरूर मिली है, लेकिन उसमें आपको ट्रेनिंग दी जाती है भ्रष्टाचार के खिलाफ। तो क्या सत्ता मिलने के बाद जितना आसान सब कुछ लग रहा था वैसा नहीं लग पा रहा है?